हाई फ्रेंड्स नमस्कार आप देख रहे हैं कुंदन टेक्निकल यूट्यूब चेनल तो चलिए आज हम बात करने वाले हैं दिल्ली एफ्रेंटिस का जो फॉम निकला है उसका फॉम हम कैसे फिलप करेंगे स्टेप बाई स्टेप बताएंगे तो आप वीडियो लाश्ट तक का उप्सन है तो इस पर क्लिक करेंगे क्लिक करने के बाद यहां नोटिफिकेशन है निचे स्क्रॉल करेंगे निचे स्क्रॉल करेंगे निचे स्क्रॉल करने के बाद यहां पर डिक्रेशन को सेप्ट करेंगे और यहां पर प्रोसेस वाले सक्षन पर क्लिक करेंगे तो यह नमबर डालने के बाद आपको अधार नमबर फिल करना है अधार नमबर फिल करने के बाद यहां पर देख सकते हैं डेट वबर्थ सबसे पहले डेट सेलेट करना है उसके बाद मंथ सेलेट करना है उसके बाद एयर सेलेट करना है उसके बाद यहां पर अपना जंडर सेलेट करेंगे मेल है या फिमेल है उसके बाद यहां पर अपना कटेगरी चुच कर लेंगे जिस भी कटेगरी से आप आते हैं यहां पर अपना जो है दिव्यांग है या नहीं वो सेलेट करना है उसके बाद एक service man पहले से थे yes या no में select करना है उसके बाद register वाले section पर click करेंगे click करने के बाद आपका registration हो जाएगा successfully और email id आपका id बन जाएगा और password जो है आपके sms के द्वारा हम वाल नंबर पर चला जाएगा तो चलिए email id पासवर्ड डाल कर हम प्टा अक्सा इसमें हम login करते हैं तो चलिए id हम डाल दिया है password यहां पर फिल करेंगे password फिल करने के बाद यहां पर login वाले section पर हम click करते हैं क्लिक करने के बाद अगला interface देख सकते हैं इस परकार खुल के आच चुका है तो अब यहां पर registration नंबर दिख जाएगा उसके बाद fee amount देखिए हमारा जो zero है क्योंकि SC से हम फिल किये हैं तो यहां पर zero amount है आपका जो भी applicable amount होगा application फियोगा यहां पर आपको दर्सा आया जाएगा उसके बाद जो है नीचे scroll करेंगे और fill up application पर click करेंगे तो click करने के बाद यहां पर देख सकते हैं हो यहां पर select करने के बाद यहां पर आएंगे अपना जो है एक cut mark body chain यहां पर डालेंगे जो भी आपका जो चीन है अगर second भी डालना चाहते तो डाल सकते हैं उसके बाद village लिखेंगे उसके बाद address में पूरा address आपको फिल करना है उसके बाद अपना estate से बिल्व कर रहे हैं औसके बाद यहां पर CT का नाम लिखना है उसके बाद एक अपना पीन कोड फिल करेंगे फिल करने के बाद आपका जो नेरेश्ट में रहादा उसका नाम फिल करेंगे उसके बाद यहां पर बोल रहा है ट्रेड यानि आप आई टी आई किये हैं तो आई टी आई यहां पर नाम लिखेंगे उसके बाद किस से किये हैं कहां से किये हैं यहां पर देख सकते हैं यहां पर अलग अलग है स्टेट का अलग है यहां पर देख सकते हैं हम बिहार से हैं तो बिहार एंसी बिटी से हैं तो वह सलेक्ट कर लिए तो फिटर है तो फिटर सेलेक्ट किये हैं उसके बाद यहां पर दिल्ली सेलेक्ट कर लिए हैं उसके बाद आपको एक यूनिट में आपको सेलेक्ट करना है मैं अपको एक में सेलेक्ट करना ही होगा तो आप सेलेक्ट करने के बाद यहां पर आ जाएंगे क्वालिफिकेशन क आप टेंथ पास किए हो सेलेट करेंगे और यहां पर पासिंग एर फिल करेंगे और यहां पर परिसेंट का जो दो मोड दिया हुआ cgp और एक था उसे select करने के बाद जितना marks का आप exam दिये हैं कितना marks लाए हैं वो फिल करेंगे फिल करने के बाद इसी परकार यहाँ पे iti का भी institute name लिखेंगे किस iti से दिये हैं उसके बाद यहाँ कब पास किये हैं वो फिल करेंगे उसके बाद यहाँ बोला है अगर semester वाई आप exam दिये हैं semester वाई semester तो आप यहाँ पर semester वाई अंग यहाँ बैठा सकते हैं तो चलिए हम अपने इसाफ से अपना अंग बैठाने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर बोल रहा है ITI Marksit अप्लोड करने के लिए तो आप यहाँ से ITI का Marksit आप अप्लोड कर लेंगे तो चलिए हम जहाँ भी रखे हुए हैं वहाँ से हम ITI का Marksit जो है अप्लोड हम कर लेते हैं आप भी अपने हिसाब से अप्लोड करेंगे उसके बाद यहाँ पर बोल रहा है 100 KV के अंदर होना चाहिए आप जो फाइल अप्लोड करेंगे वो 100 KV से अंदर का होना चाहिए तो चलिए हम फिर से यहाँ पर हम बना लिए हैं डोकुमेंस को अब वहाँ से हम अप्लोड करते हैं देख सकते हैं सकसेजफुल का मेसेज आ चुका है तो चलिए इसी परकार हम सभी को अपलोड कर लेते हैं उसके बाद आपको का रहा है फोटो यहां पर अपलोड करने के लिए तो चलिए हमारा जहां भी फोटो है वहां से हम अपलोड कर लेते हैं फिर से ओके करेंगे देख सकते हैं सक्सेशफूल मेसेज आज चुका है फिर से यहां पर टेंथ का सेटिफिकेट अपलोड करने के लिए बोल रहा है तो आप जहां भी आपका सेटिफिकेट होगा वहां से अपलोड करेंगे यानि सभी डोकुमेंस को आपको यहां सोके भी में ही अपलोड करना है तो चलिए फिर से अपलोड करेंगे ओके करेंगे देख सकते हैं अपलोड सक्सेशफूली टेंथ का सेटिफिकेट हो गया है इसी परकार हम कास्ट सेटिफिकेट को भी अपलोड करेंगे तो आप अपने एक left thump impression को upload करना है उसके बाद upload करेंगे ओके करेंगे तो देख सकते हैं यहाँ मेरा thump impression भी upload हो चुका है अब यहाँ पे signature को upload करेंगे अप्लोड documents ओके यहाँ पे successful का message आ चुका है उसके बाद जो है 10th का mark sheet यहाँ पे upload करेंगे तो चलिए 10th का mark sheet भी upload कर लेते हैं लास्ट document से मेरा चलिए upload करेंगे करने के बाद यहाँ पे successful का message आ चुका है उसके बाद नीचे आएंगे यहाँ पर देख सकते हैं नीचे स्क्रोल करेंगे और यहाँ पर देख सकता है term and condition को accept करेंगे agree और agree करने के बाद जो है final submit application पर click करेंगे तो चलिए आप formula लिए होंगे तो आप यहाँ पर term and condition को accept कर लेंगे accept करने के बाद आपको यहाँ पे final submit का option पर click कर देना है क्लिक करने के बाद जो अगला इंटरफेस देख सकते हैं खुलके आ चुका है यहाँ पर डाउणलोड करने का option आ चुका है यहाँ पर आपको जो form फिलप किया है महां से डाउनलोड कर चुके हैं आपे देख सकते हैं तो अब इसे प्रिंट करके रख लेना है तो फ्रेंट्स वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर किजिएगा चेनल पर नए हैं तो सस्क्राइब जरूर कर लें क्योंकि इसे इसे टेकनिकल वीडियो हम लाते र सब्सक्राइब देकनल कर लूरण भीडियोह